ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। सब लोगों के होते हुए भी आपको अकेला महसूस होता है और कई बार तो हालात ऐसे हो जाते हैं कि लोगों ने हमें अकेला छोड़ दिया है, अपने हाल पर छोड़ दिया है। वो हमारी परिस्थितियों को नहीं समझ रहे, हमारी भावनाओं को नहीं समझ रहे। हम जो चीज़ चाहते हैं वो कोई गलत नहीं चाहते हैं, एक अच्छे के लिए चाहते हैं, लेकिन फिर भी उसे हमारे परिवार के लोग, हमारे दोस्त, मित्र, रिश्तेदार जो भी वो नहीं समझ पाते हैं। पहली स्थिति इस तरह से व्यक्ति अकेला होता है। दूसरा, व्यक्ति का अकेला होने के पीछे रीज़न यह भी है कि वो बहुत ज़्यादा सच का प्रयोग कर रहा है। जो बात होती है वो मुंह पर कह देता है, उसके मन में कोई भी छल कपट नहीं होता है कि वो किसी भी व्यक्ति के पीछे कुछ बात कहे। और तीसरा और मूल बात है कि वो किसी व्यक्ति के उपयोग में नहीं आ रहा है तो भी वो व्यक्ति अकेला पड़ जाता है। उसके बारे में ऐसी इमेज क्रिएट करवा दी जाती है कि ये व्यक्ति अच्छा नहीं है, उस व्यक्ति के बारे में कई सारी नकारात्मकता प्रचलित करवा दी जाती है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अगर अकेले पड़ जाते हैं या हम अकेले महसूस कर रहे हैं खुद को, आप इंडिविजुअली, तो ऐसी परिस्थितियां हमारे साथ क्यों निर्मित हो रही है। ये जो बातें मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में समझाई है, ये एक प्रयोगात्मक है जो आम लोगों के साथ इस तरह की चीज़ें होती है। लेकिन इस तरह की परिस्थितियों में सबसे मूल बात है कि हमें मानसिक रूप से जो एक शांति चाहिए, मानसिक रूप से एक भावनात्मक रूप से हमें सपोर्ट चाहिए, वो नहीं जब हमें मिल पाता तो हम बहुत निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें मन में ख़राब चलने लग जाती है, उससे हमारे जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ता है। हम किसी से कुछ नहीं चाहते हैं। तो जब कोई व्यक्ति अकेला पड़ जाता है या अकेला महसूस करने लग जाता है किसी समय, किसी भी वक्त, जीवन के किसी भी फेज़ में, चाहे वो बुजुर्ग हो, आप युवा अवस्था में हो, कभी भी, तो कुछ प्रयोग हैं, कुछ ग्रह हैं जिनके अकॉर्डिंग जीवन में इस तरह की चीज़ें व्यक्ति के फेज़ आता है, उसे कैसे डील करना है और उन पर किन चीज़ों पर विशेष ध्यान रखना चाहिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें और आप इस वीडियो को यहाँ तक जो सुनते हुए आए हैं तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि ये वीडियो आपकी मदद करेगा। मैं आपसे वादा करता हूँ कि ये वीडियो में जो बातें आपके साथ में साझा करूँगा वो आपकी बहुत बहुत हद तक मदद करेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में ज़रूर भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखें, मुझे अच्छा लगेगा। और चाहते हैं अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं, उसका फीस शुल्क लागू है। दोस्तों, जब कभी भी कोई व्यक्ति अकेला हो जाता है तो इसमें केतु का बहुत बड़ा रोल होता है। केतु अपने आप में एक रिसर्च करने वाला, एक गुप्त ज्ञान वाला चीज़ें होती है केतु के अंदर। और जब व्यक्ति बहुत नेचुरल हो जाता है, व्यक्ति बहुत सच के साथ चीज़ें देखना शुरू कर देता है, तो कहीं ना कहीं बृहस्पति भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल होता है। वो सही बात करेगा, सच का साथ देगा, जो सही बात है वो सही बात करेगा, हेल्पिंग नेचर होगा, दयावान होगा, करुणावान होगा। तो इस वजह से व्यक्ति और जो लोगों की आप मदद कर रहे हैं वो सभी लोग आपको वो आउटपुट नहीं देंगे।
आपकी कोई अपेक्षा नहीं है, लेकिन आपकी यह उम्मीद है कि कम से कम हमने किसी की मदद की तो हमसे बुरा व्यवहार तो ना करें, हमें कुछ नहीं चाहिए, ना हमें उस चीज़ का उपकार चाहिए, ना कृतित्व चाहिए, पर कम से कम एक अच्छा व्यवहार करे, सही बात तो कहे। तो ये जो चीज़ें बहुत डरावनी एक व्यक्ति के साथ हो जाती है। तो दूसरी बात है कि आप अपने अंदर मंत्र की शक्ति को जागृत करें, क्योंकि ऐसे जो व्यक्ति हैं जिनके साथ इस तरह का अकेलापन जा रहा है, मुझे लगता है कि वो बहुत महान लोग हैं मेरी नज़र में, क्योंकि ऐसी जो फील किसी व्यक्ति के साथ आती है तो वो एक ईमानदार और एक सच्चा व्यक्ति है, और ईमानदार और सच्चे व्यक्ति के जो मंत्र जप की शक्ति होती है वो बहुत बड़ी शक्ति होती है। इसलिए अपना जो वक्त है इस तरह की फिजूल नेगेटिविटी पर ना अकेलेपन पर करते हुए मंत्र जप की तरफ डाइवर्ट करें। आप ओम नमः शिवाय का सिर्फ मंत्र जप करें, आप अपने जीवन में बहुत बड़ा।